में पोजिटीव टीजर और विसी पालल में यह तो ही एंधा कि युक्रिट्टी डीजर को आठो तो 6Q plus 1 6Q plus 2 6Q plus 3 6Q plus 4 या फिर 6Q plus 5 के form में represent कर सकते हैं यह हमें पता है यह क्लिए डिजनलमा के according और यहां हमें given है कि N कोई positive integer है तो वो इसमें से किसी एक form में हो सकता है अब मैं यह proof करना है कि N Q minus N 6 से divisual होगा अब देखे N Q minus N अगर मैं इसमें से N कॉमा ले लूँ तो मुझे मिलेगा कितना N square minus 1 अब यह N square minus 1 इसको हम लिख सकते है N into N minus 1 into N plus 2 sorry N plus 1 A minus B A plus B हो गए A square minus B square यहनि N Q minus N को हम लेख सकते है N into N minus 1 into N plus 1 अब थोड़ा सा कर ध्यान दे तो यह देखे consecutive terms आ रहा है 3 consecutive terms N minus 1 then N then N plus 1 अब मैं यह प्रूफ करना है कि यह जो product है that means N Q minus N वो 6 से always divisual होगा खीक है तो हम सबसे पहले लेते हैं for N is equal to हम कहले लेते हैं N is equal to 6 Q for N is equal to 6 Q N minus 1 into N into N plus 1 यह चेक करेंगे अब 6 से divisual है कि नहीं है फेले खीक है तो N की जागे हमने यह 6 Q put किया देखिए यहां रखेंगे 6 Q minus 1 हो जाए गई यह हो जाएगा N to 6 Q फिर आएगा 6 Q plus 1 अब यहां पर देखिए आप ध्यान से तो यहां पर क्या आ रहा है 6 इसका N minus 1 N into N plus 1 का 6 से एक factor आ रहा है 6 से एक factor आ रहा है that means कि यह 6 से divisual होगा अब देखिए second case for N is equal to 6 Q plus 1 N minus 1 N N plus 1 अब यहां क्या रख रहा है N की जगे 6 Q plus 1 यह हो जाएगा 6 Q क्योंकि minus 1 है यह plus 1 minus 1 cancel और यहां N की जगे हो जाएगा 6 Q plus 1 then 6 Q plus 2 ठीक है क्योंकि N की 6 Q plus 1 था plus 1 और यह 1 था तो 6 Q plus 2 होगा यहां भी देखिए इसका एक factor हमें यहां से 6 मिल जा रहा है 6 factor मिल रहा है that means कि यह 6 से divisual होगा for N is equal to 6 Q plus 2 N minus 1 into N into N plus 1 is equal to यहां पर क्या जाएगा फिर तो यह हो जाएगा 6 Q plus 1 into 6 Q plus 2 into 6 Q plus 3 ओके अब आप अगर यहां से देखिए तो यहां से हमें 3 common मिलेगा और यहां से 2 common मिलेगा जब यहां से 3 और 2 common ले ले रहे तो यह मिल जाएगा यहां से आपने 2 common लिया है तो यहां से 3 common लिया है तो यह हो जाएगा 2 Q plus 1 तो यह देखिए यहां भी 3 into 2 6 मिल रहा है हमें that means यह भी 6 से divisual है 4 N is equal to 6 Q plus 3 ठीक N minus 1 into N into N plus 1 that means यहां पर आजाएगा कितना 6 Q plus 3 रख रहे हैं तो यह हो जाएगा 6 Q plus 2 into 6 Q plus 3 into 6 Q plus 4 अब देखिए आप दियान से यहां से क्या हो रहा है यहां से 3 common ले ले यहां से 2 common ले ले तो यह अगे 2 into 3 यहां से अपने 2 common लिया था तो यह होगा 3 Q plus 1 यहां से अपने 3 common लिया तो यह जाएगा 2 Q plus 1 और यह एज़ देटिज रहने देते हैं 6 Q plus 4 यहां भी देखिए 2 into 3 6 मिल रहा है that means कि यह भी 6 से divisual होगा next for N is equal to 6 Q plus 4 N minus 1 into N into N plus 1 is equal to 6 Q plus 3 into 6 Q plus 4 into 6 Q plus 5 अब आप यहां से देखिए यहां से भी हमें 2 और यहां से 3 common मिल रहा है जो आपने यहां से 3 common लिया और से 2 common ले रहा हैं यहां से 3 common लिया तो यहां से मिलेगा आपको 2 Q plus 1 यहां से आपने 3 common लिया तो यहां से मिलेगा 3Q plus 2, okay, और यह हो जाएगा, 6Q plus 5, यह ज़ेट इज रहाएगा, यहां भी देके 3 इंट 2 to 6 मिल रहा है, यह जाएगा, यह जाएगा, 6Q plus 5, यहां पर तो देखिए, इसी में से 6 कॉमान आ जा रहा है, यहां से आपने 6 कॉमान ले ले रहा है, यह जाएगा, इसका एक फैक्टर यहां पर भी 6 मिल रहा है, that means कि यह 6 से डिविज्वल होगा, इस तरह से यह सारे नंबर, 6Q, 6Q plus 1, 6Q plus 2, 6Q plus 3, 6Q plus 4, और 6Q plus 5, यह सभी क्या हो रहे हैं, मुला हम N किसी भी positive integer को इस terms में represent कर सकते हूं, यह सभी 6 से डिविज्वल हैं, और यही हमें प्रूफ करना था, झाल झाल